नमस्कार स्वागत है आपका नैशनल खबर में जातिये जणगर्णा पर बैचक में टेजस्पी यादफ से पीम मोदी ने पूछा कैसे हैं लालो जी जातिये जणगर्णा को लेकर बिहार के सीम नितिश कुमार के नेतदु में 11 सबस्यों का प्रतिनिधी मंडल ने पीम मोदी से मुलकात की मुलकात के दोरान प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने तेजस्पी यादफ से आरचेडी नेता लालू यादफ के स्वास्ति के बारे में पूछा है जानकौरों को कहना है कि प्रतिनिधी मंडल हैरान था क्योंकि बैठक के एजेंटें और नितिश कुमार के प्रेजेंटेंशन से पहले पीम मोदी ने तेज़स्वी यादव से उनके पिता के बारे में कई सवाल पुझे आरजेडी प्रमुक 73 वर्षे लालू यादव सांस की समस्य की वज़े से होस्पिटल में एडमिट होते रही हैं उन्हें किडनी और हिर्दे समंदी समस्याओं सहित और भी कई बीमारिया भी हैं जन्वरी में लालू यादव को दिल्ली के एंस होस्पिटल में तब भरती करवाया गया था जब वो प्रस्टाचार के मामले में जेल में सजा काट रहे थे अप्राइल में उन्हें जमानत पर रिहा किया गया था रांची की जेल होस्पिटल में उन्होंने अपनी अधिकांस सजा बिताई थी जाती आधारी जड़गर्ना की मांग पर प्रती निधी मंडल ने ये मोदी से बिहार और देश भर में उचित निर्ने लेने का अनुरूद किया नितिश कुमार ने बैठा के बाद कहा इस मुते पर बिहार और पुरे देश के लोगों की राय एक जैसी है हमारी पास सुनने के लिए हम प्रधान मंतरी के आभारी हैं हम उनसे उचित निर्ने लेने का अगरह करते हैं तेजस्वी यादव ने कहा है कि हमारे प्रतिनीदी मंडल ने आज ना कीवल राज्य में ही बलकि पूरे देश में जातियों की जडगर्णा के लिए प्रधान मंतरी से मुलाकात की अगर जानवरों और पेड़ों की गर्णा की जा सकती है तो लोगों की भी कर सकते हैं जाती जडगर्णा एक एतिहासिक गरीब समर्थक उपाय होगा तेजस्वी यादव ने ये भी बताया है कि धर्म और SCST पहले से ही जडगर्णा प्रध्रों में सूची बद थे जाती के लिए केवल एक अतिरिक्त कॉलम डालने की आविशकता थी तो इसी तरह आप सभी हमारे साथ जुड़े रहे और भी खबरों को जानने के लिए और हमारे इस चैनल को सब्स्राइब करना ना भूलेगा धन्यवाद हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर फॉलो करें ट्विटर और इंस्टाग्राम पर लाइक करें फेस्बुक पर और जादा जानकारी के लिए नाशनल खबर की वेब साइट पर जाएं आपको टाइप करना होगा सिर्फ नाशनल खबर